हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पे आप सभी का। सबसे पहले आप मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आज एक और बहुत ही बेहतरीन और मोटिवेशन जो सुभाषितानि है, संस्कृत की सुभाषितानि अर्थ सहित आपके सामने मैं प्रस्तुत कर रहा हूं। तो कैसा लगेगा आपको, आप बताइएगा ज़रूर, ठीक है। देखिए संस्कृत में श्लोक है, इसका क्या अर्थ है? यथा ह्येकेन चक्रेण न रथस्य गति भवेत्, ठीक, एवं परुषकारेण बिना दैवं न सिद्ध्यति। कहने का मतलब दोस्तों क्या है, यथा होक्रेन चक्रेण मतलब बिना चक्र, बिना पहिए के रथ नहीं गति में हो सकता है। तो परुष मतलब पुरुष के भी, पुरुष बिना किसी मनोरथ, उसकी मनोरथ तभी सिद्ध होता है जब वो क्या करता है, मेहनत करता है, ठीक दोस्तों। इसका जो अर्थ है, इसका अर्थार्थ क्या है वो मैं आपको बताता हूँ और अच्छे से आशा करता हूँ आपको इतना समझ में आया होगा। देखिए इसका अर्थ क्या दिया हुआ होगा कि अर्थात जैसे एक पहिए से रथ नहीं चल सकता है, उसी प्रकार बिना पुरुषार्थ के भाग्य सिद्ध नहीं हो सकता है। तो आशा करता हूँ इस, इस संस्कृत सुभाषितानि का आपको अर्थ समझ में आया होगा। इसका क्या अर्थ है, यथा होक्रेन चक्रेण न रथस्य, रथस्य गति भवेत् एवं परुषकारेण बिना दैवं न सिद्ध्यति। कहने का मतलब कि यदि भाग्य को चमकाना है या भाग्य को उदय करना है तो पुरुषार्थ के बिना भाग्य उदय नहीं हो सकता है। जैसे कि एक पहिए, एक पहिए से रथ नहीं चल सकता है, रथ को चलने के लिए चार पहिए की आवश्यकता होती है। उसी प्रकार भाग्य को चमके, चमकने के लिए पुरुषार्थ की आवश्यकता होती है, बिना पुरुषार्थ के भाग्य सिद्ध नहीं हो सकता है। आशा करता हूँ ये बात आपको समझ में आ गई होगी। मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। एक बार अंतिम में फिर से इसका अर्थार्थ मैं समझाता हूँ। जैसे कि एक पहिए से रथ नहीं चल सकता है, उसी प्रकार बिना पुरुष, बिना पुरुषार्थ के भाग्य सिद्ध नहीं हो सकता है। मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आशा।